दोस्तों, कोई भी देश खुशहाल कब रहेगा? जब उस देश में महंगाई ज़्यादा हो या महंगाई कम हो? तो सीधी सी बात है दोस्तों, जिस देश में महंगाई कम होगी वह देश ज़्यादा खुशहाल रहेगा, क्योंकि उस देश में महंगाई कम है तो आप कोई भी चीज़ बड़ी आसानी से ले सकते हैं और अपनी सेविंग भी कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप नए गाड़ियाँ, नए घर ले सकते हैं। तो सरकार ये सब जानते हुए भी क्या वो महंगाई कम नहीं कर सकती या करती है तो क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रख के करती है? तो आज इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे दोस्तों। नमस्कार, मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं knowledge india tv. दोस्तों, महंगाई को कम करने के लिए दुनिया भर की सभी सरकारें इन तीन टूल्स का यूज करती हैं, जिसमें पहला है प्राइस कंट्रोल, दूसरा है फिस्कल मेजर्स और तीसरा है मॉनेटरी मेजर्स। तो दोस्तों, आइए जानते हैं एक के बाद एक इन सभी टूल्स के बारे में। तो पहला है प्राइस कंट्रोल। प्राइस कंट्रोल में होता यह है दोस्तों कि उस देश की सरकार सभी प्रोडक्ट के ऊपर एक लिमिटेशन, एक कंट्रोल लगा देती है कि आप इस प्रोडक्ट की प्राइस इतने से ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते। लेकिन यह तरीका है सभी देशों में काम नहीं करता, क्योंकि कुछ देश में ऐसे भी हैं जिसमें सब्जी के ऊपर कोई दाम नहीं लिखा होता या तो फल के ऊपर कोई दाम नहीं लिखा होता, तो उसको हम किस प्राइस पे बेचें यह सरकार को नहीं मालूम पड़ता। यह तो हम जनता के ऊपर होता है या सब्जी वाले के ऊपर होता है कि वह कितने में ला रहा है, कितने में बेच रहा है, गाड़ी से जो वो सब्जी लाया है उसको कितना भाड़ा दिया है, इन सब के ऊपर डिपेंड रहता है दोस्तों। तो प्राइस कंट्रोल सभी देशों में इतना प्रॉफिटेबल नहीं होता एक महंगाई को कम करने के लिए। दूसरा मेथड है फिस्कल मेजर्स। फिस्कल मेजर्स में दोस्तों होता यह है कि उस देश की सरकार टैक्स को बढ़ा देती है। टैक्स को अगर के बढ़ा देगी तो सरकार के पास पैसा आएगा और आम नागरिक पैसा खर्च करने से डरेगा। उसको ये डर रहेगा कि मैं पैसा खर्च करूंगा तो टैक्स ज़्यादा लग जाएगा और वो सेविंग करेगा। वो सेविंग करेगा, प्रोडक्ट को ज़्यादा खरीदेगा नहीं, तो मार्केट में प्रोडक्ट की डिमांड कम हो जाएगी और डिमांड कम होगी तो महंगाई अपने आप कम हो जाएगी। इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि समझो एक मिठाई वाला है, उस मिठाई वाले के पास सौ मिठाई के पैकेट हैं और एक पैकेट की कीमत है सौ रुपये। अगर के पास उसकी मिठाई की दुकान पे बहुत सारे ज़्यादा लोग आते हैं मिठाई ख़रीदने के लिए, तो वो क्यों चाहेगा कि वो एक मिठाई की कीमत सौ रुपये में बेचे? अगर कि ज़्यादा लोग उसी मिठाई की डिमांड कर रहे हैं तो वो अपनी कीमत बढ़ा देगा।
जिसकी वजह से महंगाई बढ़ जाएगी। लेकिन अगर के उसकी मिठाई कोई ख़रीदने नहीं आ रहा है तो वो चाहेगा कि मेरी मिठाई ख़रीदे और कैसे भी करके ये मिठाई सारी बिक जाए, तो वो अपने दाम सौ रुपये से नब्बे रुपये लाएगा। नब्बे रुपये पे भी नहीं बिका तो वो अपना अस्सी रुपये लाएगा। जिस तरह से मिठाई वाले की कीमत घटी, वैसे ही महंगाई इस देश में घट जाएगी फिस्कल मेजर से। और तीसरा होता है मॉनेटरी मेजर्स। मॉनेटरी मेजर्स एक जेन्युइन तरीका है किसी भी देश की महंगाई को कम करने के लिए, और सभी देश इसी मेथड का यूज करके अपने देश में महंगाई कम करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम उसी के ऊपर बात करेंगे कि कैसे ये काम करता है और कैसे महंगाई कम होता है।
दोस्तों, मॉनेटरी मेजर्स को समझने के लिए हमको सबसे पहले बैंक की प्रणाली को समझना होगा कि बैंक काम कैसे करते हैं। जी हाँ दोस्तों, सभी देश की महंगाई उसके बैंक के ऊपर डिपेंड करता है। तो आइए जानते हैं बैंक प्रणाली काम कैसे करती है। दोस्तों, अगर कि हम आम इंसान को लोन की रिक्वायरमेंट होती है तो हम सीधा बैंक के पास जाते हैं और बैंक बदले में हमसे कुछ ब्याज लेती है, सात परसेंट, आठ परसेंट, जो भी चाहिए वो बैंक को देना पड़ता है। लेकिन अब बात यह आती है कि हम आम नागरिक को तो लोन चाहिए तो हम बैंक के पास चले जाते हैं, लेकिन अगर के बैंक को लोन चाहिए तो वो किसके पास जाएगा? तो दोस्तों, वो जाता है आरबीआई के पास। आरबीआई हमारे देश का सेंट्रल बैंक है। सभी देश का एक सेंट्रल बैंक होता है जिसमें इंडिया का है आरबीआई। दोस्तों, आरबीआई जब बैंक को लोन देता है तो उसको कहते हैं रेपो रेट। इसको हम इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि अगर कि आरबीआई ने रेपो रेट हाई कर दिया तो बैंक लोन कम लेगी, अगर के लोन बैंक कम लेगी तो वो आम नागरिकों को भी लोन कम देगी। अगर के आम नागरिकों को लोन कम देगी तो आम नागरिकों के पास पैसा कम आएगा। अगर कि इनके पास पैसा कम आएगा तो वो मार्केट में पैसा कम खर्च करेंगे, जिसकी वजह से प्रोडक्ट के दाम बढ़ जाएंगे और महंगाई अपने आप कम आ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, महंगाई का सबसे बड़ा कारण यही होता है कि आम नागरिकों के जेब में ज़्यादा पैसा आ जाना। अगर कि उनके पास ज़्यादा पैसा आ गया तो वो खर्च करने से नहीं डरेंगे, जिसकी वजह से महंगाई बढ़ जाएगी। इसका एक बढ़िया उदाहरण हमने लिया था मिठाई वाले से। जी हाँ दोस्तों, अगर के आम नागरिकों के पास ज़्यादा पैसा आ गया तो वो महंगाई को बढ़ा देते हैं, तो जिसकी वजह से बैंक के पास ही कम पैसा रहेगा तो वो लोगों को भी पैसा उसी प्रकार से देगा। दोस्तों, आज जो आरबीआई का रेपो रेट है वो आज करीब 6.9% के आसपास है। जी हाँ दोस्तों, कभी ये 4% के आसपास हुआ करता था। आज महंगाई इतनी बढ़ गई है कि आरबीआई को रेपो रेट 6.9% करना पड़ा है, जिसकी वजह से बैंकों को 6.9 परसेंट के ब्याज पे आरबीआई से लोन लेना पड़ रहा है। दोस्तों, अब जानते हैं कि बैंक के पास ज़्यादा पैसा आ गया है, वो उसका यूज़ नहीं कर सकते, लोगों को लोन नहीं दे सकते, क्योंकि चार पाँच दिनों की हॉलीडे है। तो बैंक क्या करता है? बैंक ये करता है कि वो आरबीआई को रिवर्स में लोन देता है। आरबीआई को पैसे की रिक्वायरमेंट तो नहीं है, लेकिन बैंक कहता है कि प्लीज़ आप हमसे लोन ले लीजिए। तो आरबीआई भी कहता है जब हमने आपको लोन दिया था तो उसको हमने रेपो रेट कहा था और वो रेपो रेट की कीमत हमने 6.9 परसेंट लगाई थी, लेकिन तुम हमको लोन दोगे तो उसको रिवर्स रेपो रेट कहेंगे और ये वैल्यू 6.9 से हमेशा कम रहेगी। मुझे पैसे की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर तुम्हें मुझे देना ही है तो आप मुझे दे सकते हो, लेकिन मैं रेपो रेट की वैल्यू से कम ही लूँगा तुमसे। तो बैंक कहता है ठीक है, मेरे पास पैसा पड़ा ही है, इससे अच्छा चार या पाँच दिन के लिए तुम हमसे लोन ले लो। तो दोस्तों, बहुत सारे बैंकों का पैसा मिला के बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से चार या पाँच दिनों की छुट्टी होती है, तो बैंक आरबीआई को लोन दे देता है, जिसके लिए आरबीआई उनको रिवर्स रेपो रेट के रूप में को ब्याज देती है। आरबीआई ने रेपो रेट की वैल्यू बढ़ाई, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि 6.9 परसेंट अगर कि आरबीआई ने किया हुआ है तो बैंक अगर कि किसी को लोन देगा तो वो उनको 6.9 परसेंट से ज़्यादा ही देगा, क्योंकि बैंक भी चाहेगा कि मेरे पास भी तो कुछ पैसा आना चाहिए, जिसकी वजह से बैंक लोगों को 6.9 से ज़्यादा ही लोन देगा, जिसकी वैल्यू आठ, नौ और बारह परसेंट भी हो सकती है। अगर कि इतना परसेंट पे कोई लोन लेगा तो वही चाहेगा कि पैसे आराम से खर्च करूँ, या तो इतना ज़्यादा लोन है तो लोग लोन कम लेना चाहेंगे, घर कम खरीदना चाहेंगे और कार भी कम खरीदना चाहेंगे, जिसकी वजह से मार्केट में वो प्रोडक्ट बढ़ जाएगा और महंगाई अपने आप कम हो जाएगी।
दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा कि महंगाई को कम करने के लिए सरकार किन किन टूल्स का यूज करती है और महंगाई को नियंत्रण करती है। दोस्तों, अगर क्या आपको बैंक प्रणाली को पूरी तरह से समझना है तो नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको बैंक प्रणाली पूरी तरह से समझना है, मैं उसके ऊपर वीडियो एक अच्छे से बना दूंगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।